Hello students, welcome to art studying education. तो आज के इस वीडियो क्लास में हम आपको vilopan vidhi se samikaran को हल करना सिखाएंगे, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। और यहाँ पे आपको बोर्ड के तरीके से बताएंगे जिसमें कि आपको एग्जाम में फाइव मार्क्स मिल जाए। ठीक है, अगर आप इस तरह से अपने एग्जाम में क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे वो भी vilopan vidhi से, तो आपको फाइव मार्क्स में से एक भी मार्क्स आपका नहीं कटेगा। और आपके class 10th के एग्जाम में मैथ के पेपर में आपका vilopan vidhi se samikaran को हल करना फाइव मार्क्स में रहते ही हैं और पूछे जाते हैं हर एक ईयर्स। ठीक है, तो चलिए अच्छे तरीके से हम और बोर्ड के तरीके से आपको बताएंगे vilopan vidhi को समीकरण, vilopan vidhi se samikaran को हल करना। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले क्या है, vilopan vidhi है। तो vilopan vidhi का मतलब क्या होता है, सबसे पहले आप वो जान लीजिए। vilopan vidhi का मतलब होता है, vilopan vidhi का मतलब होता है कि विलुप्त। आपको नाम से ही पता चलता है विलुप्त है। जिस तरह से यहाँ पे देखिए, इसमें दो वेरिएबल है, एक्स और वाई। तो इसमें से क्या होता है, एक को हमें गायब करना रहता है, मतलब कि उसे काटना पड़ता है, या आप कह सकते हैं कि हटा भी सकते हैं। ठीक है, तो उस इसमें से हमें एक वेरिएबल को यहाँ पे हटाना पड़ता है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, एक्स और वाई है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, अगर एक्स का गुणांक यहाँ पे क्या है, थ्री है। अगर हम आपसे पूछे कि वाई का गुणांक क्या है तो आप कहेंगे फोर। अगर हम आपसे पूछे यहाँ पे x का गुणांक क्या है तो टू। अगर यहाँ पे पूछे कि इस समीकरण में y का गुणांक क्या है तो आप कहेंगे कि टू। तो गुणांक हम क्यों कह रहे हैं कि गुणांक गुणांक से ही हमें vilopan vidhi को हल करने का तरीका मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पे जब भी हमें एक समीकरण को यहाँ पे हटाना हो हटाना हो तो जब भी हमें एक समीकरण को, एक वेरिएबल को यहाँ पे गायब करना हो तो हमें ये सेम रहना चाहिए, थ्री एक्स और यहाँ पर भी थ्री एक्स रहना चाहिए। यदि यहाँ पे थ्री एक्स है तो यहाँ पर भी थ्री एक्स रहना चाहिए। सेम सेम हमें अगर रहेगा तो हमें ये कट जाएगा, एक गायब हो जाएगा। तो लेकिन यहाँ पे सेम नहीं है, तो हम कैसे करेंगे वो चलिए हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम क्या कर लेते हैं, इसको मान लेते हैं फर्स्ट समीकरण। क्या मानेंगे, इसको हम मान लेते हैं फर्स्ट समीकरण। ठीक है, और इसको मान लेते हैं हम सेकंड समीकरण। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए, अब आप ध्यान से देखिए, three x plus four y equal to दस, two x minus two y equal to two है। ठीक है, तो देखिए ये जो हमारा थ्री एक्स है, ये जो हमारा एक्स का गुणांक है थ्री, इसको क्या कीजिएगा, अब नीचे में इसको गुणा कर दीजिएगा थ्री का। ठीक है, और ये आपका जो x का गुणांक टू है, इसको आप ऊपर में गुणा कर दीजिए समीकरण फर्स्ट में। ठीक है, टू से हमें टोटल समीकरण को गुणा करना है और थ्री से भी हमें टोटल समीकरण को गुणा करना है। ठीक है, तो चलिए हम गुणा कर लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए दो तिया छः, यहाँ पे क्या हो जाएगा छः एक्स प्लस दो चौके आठ, तो क्या हो जाएगा आठ वाई इक्वल टू यहाँ पे दस दूनी बीस। ठीक है, अब यहाँ पे थ्री से भी हम इस समीकरण को टोटल में गुना कर देते हैं, तो तीन दूनी छः एक्स और यहाँ पे यहाँ पे देखिए तीन दूनी माइनस छः वाई और इक्वल टू यहाँ पे तीन दूनी छः आ गए, ठीक है। तो ये यहाँ पे छः एक्स प्लस आठ वाई इक्वल टू बीस और यहाँ पे छः एक्स माइनस छः वाई इक्वल टू यहाँ पे हमें छः आ गए, ठीक है। अब हमें क्या करना है वो ध्यान दीजिए। तो यहाँ पे देखिए हमें काटने के लिए, गायब करने के लिए ये हमें प्लस है, इधर दोनों प्लस है, तो प्लस प्लस है, तो यहाँ पे हम करेंगे प्लस प्लस को करेंगे तो हमें क्या हो जाएगा, बारह एक्स हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे कटेगा नहीं, हमें एक गायब नहीं होगा, तो हम गायब कैसे करेंगे, ये जैसे कि प्लस है, ये जैसे कि प्लस है, अगर ये माइनस हो जाए तो ये हमारा प्लस माइनस कट जाएगा और हमें ये हमारा प्लस माइनस कट जाएगा और हमें y का मान मिल जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे है नहीं, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस समीकरण को आपको, जैसे कि हमने समीकरण फर्स्ट माना है, समीकरण सेकंड माना है, इसको हम क्या करते हैं, समीकरण थर्ड मान लेते हैं और इसको हम समीकरण फोर्थ मान लेते हैं, ठीक है। समीकरण थर्ड और समीकरण फोर्थ मान लेते हैं, ठीक है। तो अब हम लिखेंगे समीकरण थर्ड में से समीकरण फोर्थ को घटाने पर, ठीक है, क्योंकि अगर हमें यहाँ प्लस है, तो अगर हम इसको घटाएंगे तभी ना हमारा ये प्लस का सिक्स एक्स हो जाएगा और ये माइनस का सिक्स एक्स हो जाएगा, तो हमारा एक वेरिएबल इसमें से गायब हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे, आपको एग्जाम में लिखना होगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर हम लिख देते हैं समीकरण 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 थ्री क्या है, समीकरण थ्री में से थ्री में से समीकरण फोर को फोर को फोर को घटाने घटाने पर, क्या लिखे हम, समीकरण थ्री में से समीकरण फोर को घटाने पर, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, लिखेंगे यहाँ पे सिक्स एक्स प्लस आठ वाई इक्वल टू बीस, ये हमारा समीकरण थर्ड है और समीकरण फोर्थ ये है। तो six x minus six y equal to six, ठीक है। तो यहाँ पे हम करेंगे इस तरह से, तो यहाँ पे एक हम बड़ा सा बट्टा दे देंगे, ठीक है, बड़ा सा बट्टा को साइन इस तरह से कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इसके बगल में भी प्लस है, अगर यहाँ पे कुछ भी नहीं रहता है तो क्या हो जाता है, हमारा प्लस हो जाता है। तो यहाँ पर भी हमारा क्या है, प्लस है। तो हमने लिखा है समीकरण थ्री में से समीकरण फोर को घटाने पर, तो अगर ये प्लस है तो ये क्या हो जाएगा, देखिए किसी भी समीकरण को अगर आप घटाएंगे या फिर आप जोड़ेंगे तो समीकरण फर्स्ट है यहाँ पे, तो नीचे वाले समीकरण का जो साइन है उसको चेंज करेंगे। जैसे कि ये प्लस है तो हम घटा रहे हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। और ये माइनस है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। और इसके पीछे में भी कुछ भी नहीं है तो क्या है, प्लस है, ठीक है। तो ये प्लस है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, देखिए ये हमारा प्लस हो गया और ये हमारा माइनस हो गया, तो ये प्लस का और प्लस का सिक्स एक्स और ये माइनस का सिक्स एक्स क्या हो जाएगा, हमारा कट जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये प्लस का आठ वाई और ये प्लस का छः वाई है, ये हमारा क्या है, माइनस का छः वाई क्या बन गया है, प्लस का छः वाई बन गया है। तो ये प्लस का आठ वाई और ये प्लस का छः वाई क्या हो जाएगा, हमारा चौदह वाई हो जाएगा। आठ छः क्या होता है, चौदह। और यहाँ पे ये प्लस का जो छः था ये माइनस का छः बन चुका है। और यहाँ पे बीस में से छः जाएगा तो क्या हो जाएगा, तो बीस में से अगर छः को घटाएंगे तो हमारा यहाँ पे चौदह हो जाएगा, ठीक है। अब हम लिखेंगे y equal to चौदह बट्टा चौदह, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, चौदह एकन चौदह, तो यहाँ पे क्या आ गया, वन। तो y equal to आपको क्या निकल के आ गया, वन निकल के आ गया, ठीक है। अब हमें y का मान निकल गया है, तो अब हमें किसका मान निकालना होगा, तो अब हमें x का मान निकालना होगा। तो वो किस तरीके से हम निकालेंगे, चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम क्या लिखेंगे, y का मान आपको लिखना होगा बोर्ड में, आप इसी तरह से लिखिएगा नहीं तो आपका नंबर कट जाएगा, एक भी स्टेप को मिस मत कीजिएगा, ठीक है। y का मान, y का मान समीकरण, तो यहाँ पर हम लिखेंगे y का मान समीकरण फर्स्ट पर रखने पर, अगर आप चाहे तो फर्स्ट पर भी रख सकते हैं, चाहे आप सेकंड पर भी रख सकते हैं, तो आपका मान सही ही निकलेगा। जैसे कि हमारा ये समीकरण सेकंड है और ये समीकरण थर्ड है, ठीक है। देखिए ये हमारा समीकरण फर्स्ट है और ये हमारा समीकरण सेकंड। चाहे आप समीकरण फर्स्ट पर भी y का मान रख सकते हैं, चाहे आप समीकरण सेकंड पर भी मान रख सकते हैं, आपको एक ही मान निकलेगा, ठीक है। तो आप दोनों समीकरण में से किसी पर भी मान रख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम लिखेंगे y का मान समीकरण फर्स्ट पर रखने पर, ठीक है, फर्स्ट पर रखने पर, ठीक है। तो हमारा समीकरण फर्स्ट क्या है, तो चलिए देख लेते हैं। हमारा समीकरण फर्स्ट है three x plus four y equal to दस, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं three x plus four y equal to दस, ठीक है। अब यहाँ पे थ्री एक्स है तो थ्री एक्स को इस तरह से ही लिखेंगे तो three x plus four y, और देखिए फोर, तो फोर और y की जगह पे हम क्या देंगे, तो y का मान हमें कितना निकल के आ गया है, वन निकल के आ गया है, इसीलिए y की जगह पर हम वन देंगे और ये बराबर तो बराबर और इसके इक्वल टू में दस तो दस, ठीक है। अब हम लिखेंगे थ्री एक्स प्लस फोर को वन से गुना, फोर, फोर को वन से गुना करने पर कितना आएगा, तो फोर आएगा और इक्वल टू क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए थ्री एक्स इक्वल टू दस, ये प्लस का फोर बराबर के इस साइड आके क्या आ जाता है, माइनस का फोर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे थ्री एक्स इक्वल टू दस में से फोर जाएगा, दस में से अगर हम चार को घटाएंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका छः हो जाएगा, ठीक है। तो दस में से चार को घटाएंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, छः आ जाएगा। और यहाँ पे x equal to क्या हो जाएगा, छः, और ये गुना में थ्री है तो ये कहाँ पे आ जाएगा, तो बट्टे में थ्री आ जाएगा। तो यहाँ पे तीन दूनी छः और x equal to हमें कितना निकल के आ गया है, टू, और हमें y equal to कितना निकल गया है, y equal to हमें कितना निकल के आ गया है, तो यहाँ पे वन निकाल के आ गया है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे, ठीक है। तो समीकरण किसी भी विधि से निकालना हो हमें तो x और y का मान निकालना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें x और मान, x का और y का मान निकल चुका है। तो I hope कि आप लोग को अच्छे तरीके से समीकरण विलोपन विधि से हल करना आ गया होगा, ठीक है। अब अगर, अगर आप इस तरह से अपने बोर्ड एग्जाम, अगर आपको विलोपन विधि से बनाने के लिए कहा जाए तो अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो आपके एक भी मार्क्स नहीं कटेंगे, ठीक है। अगर आप पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको एग्जाम में बना के आना है, आपका एक भी नंबर नहीं कटेगा, ठीक है। तो अगर आपको विलोपन विधि से समीकरण को हल करना अच्छे तरीके से आ गया है, अगर आपको क्वेश्चन समझ में आ गया है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि आप में से 80% स्टूडेंट्स क्या करते हैं, वीडियो देखते तो हैं लेकिन सब्सक्राइब लाइक नहीं करते हैं, जिससे कि मैं डिमोटिव होती हूँ, ठीक है। आपका सब्सक्राइब लाइक करने से ना आपको पैसा मिलेगा ना मुझे पैसा मिलेगा। बस होता क्या है, अब आपको मोटिवेट होता है कि हम जो आप लोगों के लिए मेहनत करें वो सफल हो रहा है कि नहीं, आपको वीडियो अच्छा लग रहा है कि नहीं। इसीलिए आप लोग अगर आपको क्वेश्चन समझ में आता है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ताकि जो भी जो भी न्यू वीडियो आए सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। Thanks for watching this video.